पूरा आप लोग द्यान से देखिएगा और मैं आपसे दवा करता हूँ कि यह जितनी भी भारत की जीले हैं उन सभी को आपको बिलकुल याद करा दूँगा बहुत ही आसान माद्यम से याद कराओंगा तो पूरी वीडियो आपको इंटर देखनी है सबसे पहले तो जानिए जील होती क्या है लेक होता क्या है तो जब किसी बड़े भुभाग पे काफी ज़्यादा दूरी पर पानी का रुकाव हो जाता है जमाव हो जाता है तो उसे कहते हैं जील यह totally closed होता है landlock होता है यानि कि जैसे की नदियां होती है या सागर होते है वो क्या होता है उसकी खाजिते होती है कि वो एक जगत से निकलती है और दूसरी जगा पर कहीं ने कहीं जाकर कि वो मिल जाती है तो वो तो होती है नदिया ऐसे ही सेम नहर भी होती है जो बहुत ही हम लोग ताब इक्जांपल दे सके हैं तालाब जो होता है बहुती छोटे मात्रा में होता है जब उसी का बड़ा रोप देखा जाय容 तो उसे हम लोग जील कह सके हैं क्लिएर हैं अब लोग समझने के लिए इसे याद पानी की जील है और दूसरा पॉइंट है चिलका जील जो उडिसा में है ये भारत की सबसे बड़ी खारी पानी की जील है ठीक है और तीसरा जो है वह है गोविंद सागर जील ये भारत की सबसे बड़ी कृतिम जील है तो इन तीनों को आप लोग याद रखिएगा अब हम लोग याद करेंगे बहुत ही अच्छे से जितने भी इंपोर्टन जील है सबसे पहले बात करते हैं जम्मु कस्मीर की ठीक है धरती का स्वर कहा जाने वाला जम्मु कस्मीर जम्मु कस्मीर दोस्त आपको बहुत ही असानी सी याद होता चलिए जम्मु कस्मीर जब भी आये तो आपको जैसे कि मैंने बताया नाग नाग नियाद रखना है कैसे अनंत नाग जील हो गया सेस नाग जील हो गया नागिन जील हो गया या बैरी नाग जील हो गया ठीक है तो यह सारी हो गए जम् ये तीन हो गए ला से संबंदित रिदम मिलाईएगा आप लोग अराम से मिल जाएगा डल, वुलर और मानस बल तीन हो मिल गए ला से तो डल, वुलर, मानस बल और अनंत नाग, सेस नाग, नागेन, बैरी नाग ये जहीले हो गई, जम्मू कस्मीर की प्रमू जहीले अब आसानी से आपको याद रहेगा, ठीक है बिल्कुल चेदा मत किजिए, सारी जहीले आपको याद हो जाएगी ऐसे ही ट्रिक के मादम से चलिए, अब आज आते हैं उत्राखंड में उत्राखंड ये रहा, आपको दिख रहा है उत्राखंड जब भी आए, आपको ताल याद रखना है ठीक है, जितने भी ताल आएंगे, सब उत्राखंड में है जैसे नैनी ताल, सात ताल, देवी ताल, राकस ताल, खुर्पा ताल, माता ताल clear है फिर से बोल दे रहा हूँ आपको वैसे याद करने की ज़ोरत नहीं यह जो मैं trick बता रहा हूँ केवल यही ध्यान रखना आपको और जैसे यह option आए तुरंद आप लोग टिक कर दोगे जैसे भी ताल आए आप समझ लिजी उत्राखन में है जैसे नैनी ताल, साथ ताल, देवी ताल, राकस ताल, खुर्पा ताल, माता ताल clear? चलिए अब बढ़ते हैं हम लोग राजस्थान की तरब दोस्तों अगर सबसे ज़्यादा जील की बात की जाए तो सबसे ज़्यादा जील जम्मू कस्मीर, उत्राखन और राजस्थान इनी तीन स्टेट में है तो आपको इन तीन स्टेट की बारे में सबसे पहले याद रखना है ट्रिक की मादल से बाकी जो छोटी-छोटी जीले हैं उनको भी हम लोग जाने लिए तो जम्मू कस्मीर हम लोगों ने जान लिया, उत्राखन जान लिया, अब बात करते हैं राजस्थान की तो राजस्थान से दोस्तों सबसे इंपोर्टन जील है सांभर जील इससे याद रखेगा सांभर जील जो है ये खारे पानी की जील है और बहुत ही इंपोर्टन लेक है इससे आप लोग ध्यान में रखेंगे क्लियर है अच्छा राजस्थान में एक है जैसमंद जील जैसमंद जील जो है दूस्तों ये आप कैसे याद रख सकते हैं राजस्थान की राजधानी है जैपुर तो जैपुर से आप लोग याद रख सकते हैं जैसमंद जील ठीक है जैसमंद जील राजस्थान में आप ये दो लेक आपको याद हो गए सांभर जील आपको खारे पानी की जील है राजस्थान यह बहुत ही फेमस है यह आपको याद ही होगा ठीक है एक और जील के नाम में याद रखना है डिन्डवाना जील डिन्डवाना जील कैसे याद रखेंगे डिन्डवाना सहर राजस्थ तो इतनी जीलों के बारे में आपको याद हो गया है अब भारत की कुछ और भी जो प्रमुक जीले हैं उसके बारे में हम लोग कल कबर अब करेंगे नहीं तो आप लोग भोल जाओगे हमारा में परपज यह सुरू करने का है कि आप लोग को याद कराया जाए ठीक है तो इस से आपको याद होना जाए मैं फिर से आपका रिविजन करा देता हूं जिससे इतना जो मैं मैं आताया हूं वह आपको विल्कुल याद हो जाए तो सबसे पहले जब भी आपके सामने जम्मुकस्मीर का नाम आए तो आप लोग नाग नागिन से सम्मंधित सभी नाम याद रखेंगे ठीक है जैसे अनंत नाग, सेस नाग, बैरी नाग, नागेन, तो नागेन जील भी यहीं पर है, क्लियर, और क्या याद रखना है, जमुकस्मी से ला वाले सब्द याद रखना है, जो रिदम में ला मिले, जैसे डल जील, बुलर जील और मानस बल, डल, बुलर, मान रास्ताल, खुरपाताल, माताताल, और राजस्तान आए तो क्या करना है, राजस्तान से सबसे इंपोर्टन जील, सांभर जील आपको विल्कुल याद होना चाहिए, खारे पानी की जील है, बहुती फेमस जील है, और राजस्तान जब आपको याद आए तो राजस्तान क्य फते सागर और पिछोला ये दो जील आपको याद रखने है रायस्तान से तो इतनी जील आपको विल्कुल याद हो गई सबसे इंपोर्टन और बेसिक पॉइंट मैंने आपको बताया बुलर जील भारत की सबसे बड़ी मीठी पानी की जील है चिलका जील ओडिसा में इस्तित है भारत की सबसे बड़ी खारी पानी की जील है और ये एक लेगून जील है इसे याद रखना है कल हम इसके बारे में ज सब्सक्राइब जरूर कर देना तो दोस्तों इस वीडियो में बस इतना ही कैसी लगी आपको वीडियो आप लोग कमेंट करके हमें जरूर बताएगा वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक करके हमारा उत्सा बढ़ाईए साथ ही इन दोनों इंपोर्टन वीडियो को जरूर देख लीजेगा और आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन पाने के लिए सब्सक्राइब करके बैल आइगन को जरूर दबाएं मिलते हैं किसी अन्य वीडियो में तक लिए नमस्कार जय हिंद वंदे मात्रम